नमस्कार दोस्तों, पिछले एक डेढ़ वर्षों से जो चाइना के गुड्स को रिजेक्ट करने की बात कही जा रही है, आत्मनिर्भर भारत का जो पूरा प्रोग्राम लाने की बात कही जा रही है, उसका असर कुछ हद तक आपको देखने को मिलेगा। यहां पर आप देख सकते हो जो लेटेस्ट डेटा आया है उसमें यह बताया गया है कि पिछले 10 वर्ष का, एटलीस्ट 10 वर्ष का यहां पर रिकॉर्ड टूटा है, क्योंकि 1.25 trillion रुपीस, ध्यान रखिएगा मैं रुपीस कह रहा हूं या फिर आप इसको 1.25 लाख करोड़ रुपीस भी कह सकते हैं। तो इतने अमाउंट का यहां पर Diwali Festive sale हुआ है। या आप देख सकते हो ये जो बॉडी है ट्रेडर्स की CAIT, उनके द्वारा बोला गया है कि Diwali shopping help generate 1.25 lakh crore breaks 10 years record. और इसकी वजह से जो Chinese गुड्स हैं उसको पूरी तरह से आप कह सकते हैं यहां पर रिजेक्ट किया गया है। तो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, चाइना को लॉस क्या हुआ, ये पूरा मामला है क्या, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए या फिर StudyIQ.com visit करिए, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। और जो दिवाली के अवसर पर हमारा जो सबसे बड़ा सेल होता है वो आप इसका यहां पर फायदा उठा पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। देखिए यहां पर जो CAIT है, that is Confederation of All India Traders, तो ट्रेडर्स का यहां पर एसोसिएशन है। इनके द्वारा बताया गया है कि फेस्टिव परचेज जो है वो काफी ज्यादा बड़ा है। आपने देखा भी होगा कोविड के बावजूद भी यहां पर बड़ी मात्रा में जो, जो लोग हैं वो सामने आ रहे थे और परचेजिंग कर रहे थे। और इसका जो वर्थ है वो करीब 1.25 लाख करोड़ बताया गया है, जो कि पिछले 10 वर्षों में सबसे ज्यादा। इनफैक्ट अगर आप पिछले 4-5 वर्षों का भी देखिए तो लगातार आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेगा, 35,000 करोड़, 43, 50, 60 और जो लास्ट हुआ था 2020 में 72,000 करोड़। और यहां पर अब आप देख पाओगे 1.25, मतलब काफी बड़ा आपको जंप देखने को मिलेगा। और अकेले अगर आप दिल्ली का ही देख लीजिए, दिल्ली में जो शॉपिंग हुई है वो करीब 25,000 करोड़ की बताई जा रही है। ये स्पेशली मैं रिफ्लेक्ट कर रहा हूं जो दिवाली के समय, दिवाली का जो सेल होता है ना, एक पर्टिकुलर पीरियड में काउंट किया जाता है, उसकी मैं आपसे चर्चा कर रहा हूं। इसके पहले अगर आप देखोगे तो ये जो बॉडी है उन्होंने ऐसा एस्टीमेट लगाया था कि करीब 1 लाख करोड़ के आसपास का बिजनेस हो सकता है, लेकिन उसको भी यहां पर इसने क्रॉस किया है। इनफैक्ट यहां पर जो बॉडी है उनका यह कहना है कि इस वर्ष के एंड तक, क्योंकि अभी आपको पता है आगे भी ये जो फेस्टिव सीजन है, अ, ये सब जारी रहेगा और आगे क्रिसमस हो गया, तो बहुत सारी चीजें आने वाली हैं जिसकी वजह से 3 लाख करोड़ का आंकड़ा ये छू सकता है इस वर्ष के एंड तक। यहां पर अगर आप देखोगे जो ये जो बॉडी है वो रिप्रेजेंट करता है 70 मिलियन ट्रेडर्स को। जी हां, 70 मिलियन ट्रेडर्स को ये रिप्रेजेंट करता है। और उनका ये कहना है कि जो इकोनॉमिक स्लोडाउन की हम बात कर रहे थे वो काफी हद तक ये अब खत्म हो चुका है, क्योंकि पिछले 2 वर्ष से लगातार ये यहां पर चल रहा था, हम इसकी चर्चा भी हो रही थी, लेकिन अब आप कह सकते हो कि ये काफी हद तक खत्म हो चुका है। और इसकी वजह से क्या हुआ है कि जो बिजनेस प्रॉस्पेक्ट है आगे आने वाले समय में उसमें काफी ज्यादा ब्राइटनेस आ गई है, मतलब कि यहां पर बिजनेस प्रॉस्पेक्ट अच्छा होगा भारत के अंदर, ऐसा अब इस तरह का अनुमान लगाया जा रहा है। इनफैक्ट आप देख सकते हो ये भी कहना है कि जो आगे आने वाले समय में वेडिंग सीजन सेल्स वगैरह हो गया उसकी वजह से भी चीजें बेहतर होंगी और स्पेशली वेडिंग सीजन सेल्स बताया जा रहा है कि फोर्टीन नवंबर के बाद से यहां पर स्टार्ट होने वाला है। इसके अलावा अब मैं आपसे बताना चाहूंगा कि यहां पर कौन-कौन से तरह के जो आइटम्स थे उनकी डिमांड यहां पर देखने को मिली थी। अगर हम ट्रेडिशनल आइटम्स की बात करें तो स्पेशली दिवाली के समय आपने कई सारे ऐड वगैरह भी देखे होंगे, सोशल मीडिया पर गुहार भी कहा किया जाता था कि जो लोकल शॉपकीपर्स हैं उनसे यहां पर आप दिया वगैरह खरीदिए। तो जो अर्थन लैंप्स हो गया, दिया हो गया, कलरफुल डेकोर जो दियाज हो गए, कैंडल्स हो गया, पेपर लैंप्स हो गए, इस तरह के बहुत सारे जो, जो चीजें हैं जो कि जो स्मॉल बिजनेस हैं, पॉटर्स हैं, क्राफ्ट्समैन हैं, हैंडी क्राफ्ट्समैन हैं, उनको काफी हद तक मदद किया और इसकी डिमांड काफी बड़ी है, ऐसा इस पर्टिकुलर बॉडी का कहना है। इसके अलावा जो अदर आइटम्स हैं जैसे स्वीट्स हो गया, जाहिर सी बात है dry fruits, footwear, watches, toys, इस तरह के आइटम्स की आपको डिमांड देखने को मिलेगी। जहां तक गोल्ड ज्वेलरी और सिल्वरवेयर की बात हो गई तो इसका बिजनेस करीब 9000 करोड़ के आसपास का बताया गया है। इनफैक्ट अगर आप देखो कि जो पैकेजिंग, अ, कमोडिटीज वगैरह हैं उसका भी बिजनेस करीब 15,000 करोड़ के आसपास का हुआ है दिवाली के समय। अब इसमें खास बात यह है ना कि इस बार अब क्या हो रहा है, आपने देखा होगा कि, अ, जो बिजनेसेस का काम करने का तरीका है, जो ट्रेडर्स हो गए, वो काफी हद तक अपने बिजनेस को बदलने की कोशिश की है, मतलब नए तरीके से जो नया मॉडल सामने आ रहा है, डिजिटल मॉडल सामने आ रहा है, तो इस तरह की नई अपॉर्चुनिटीज देखने को मिलेंगी। देखिए आपने कई बार सुना होगा, लोग कई बार ब्लेम करते हैं कि चीजें बदल रही हैं, लोग ऑनलाइन जा रहे हैं, काफी कुछ बदलाव हो रहा है, लेकिन आपको भी अगर आपको सस्टेन करना है मार्केट में तो आपको भी अपने अंदर बदलाव लाना पड़ेगा। जो इस बदलाव को लाएगा डेफिनेटली वो सस्टेन कर पाएगा और बहुत अच्छा कर सकेगा। तो यही चीज देखने को मिला है कि फ्यूचर बिजनेसेस जो भारत के अंदर जो पोटेंशियल है उसको अब धीरे-धीरे लोग यहां पर अपना रहे हैं और जो नई अपॉर्चुनिटीज हैं वो क्रिएट होती जा रही हैं। अब स्पेसिफिकली मैं बात करना चाहूंगा आपसे ऑनलाइन सेल के बारे में। यहां पर बताया गया है कि 23% का जंप आया है ऑनलाइन सेल में। 2021 में मैं बात कर रहा हूं, अगर आप इसको पिछले साल 2020 के साथ कंपेयर करो तो आप देखिए इसकी वजह से क्या हुआ है कि 4.6 बिलियन डॉलर, मतलब ये जो पूरा सेल हुआ मैंने आपको बताया 1.25 लाख करोड़ का, 32,000 करोड़ ऑनलाइन गुड्स को यहां पर बेचा गया है। और इसमें जो मार्केट लीडर है वो फ्लिपकार्ट सामने निकल कर आया है। 64% मार्केट शेयर यहां पर अकेले फ्लिपकार्ट के पास है। इनफैक्ट यहां पर एक और अच्छी चीज ये हो रही है कि जो स्मॉलर सिटीज हैं वहां पर ऑनलाइन शॉपर्स काफी ज्यादा बढ़े हैं। आप देखिए it has grown by 20% और स्पेशली जो टोटल डिमांड है ना ऑनलाइन शॉपिंग की, इसमें से 61% जो शॉपर्स हैं वो टीयर 2 सिटीज से हैं, मतलब जो छोटे शहर हैं वहां पर ऑनलाइन शॉपिंग की डिमांड काफी ज्यादा बढ़ी है। इनफैक्ट अगर आप पर शॉपर का जो ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू देखोगे, मतलब हर एक शॉपर कितने वैल्यू के गुड्स को खरीदता है, तो ये आप देखिए 1.04 टाइम्स मल्टीप्लाई हुआ है। मतलब ये, ये भी ये दिखाता है कि जो पर कैपिटा इनकम है, जो एस्पिरेशंस है हर एक शॉपर की, वो भी यहां पर इंक्रीज हुई है। और जो ई कॉमर्स फर्म है अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, उन लोगों का यही कहना है कि ये सारी चीजें ये दिखाती हैं कि जो टीयर 2 हो गई, टीयर 3 सिटीज हो गई, वहाँ पर जो पार्टिसिपेशन है शॉप की जो कस्टमर्स का, वो काफ़ी ज़्यादा आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। इसके अलावा स्पेसिफिकली मैं आपको बताऊँ तो अब धीरे धीरे जो भारत है वो 5G रेडी होने जा रहा है। इसकी वजह से यहाँ पर जो स्मार्टफोन्स हैं, मिड रेंज स्मार्टफोन्स, वहाँ पर 84% जो जो सेल हुआ है वो 5G फ़ोन सेल हुए हैं। इनफैक्ट एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि वन मिलियन कस्टमर्स, अमेजॉन की मैं बात कर रहा हूं, वहां पर ऐसे स्मार्टफोन परचेज किए गए हैं वन मिलियन कस्टमर्स के द्वारा, जो कि पहली बार हैं। मतलब पहली बार इतने सारे कस्टमर स्मार्टफोन को परचेस कर रहे हैं। तो ये भी आपको एक अलग ट्रेंड देखने को मिलेगा। देखो, स्मार्टफोन को आप एक सिंगल हैंडेडली नहीं देखना है। आपको स्मार्टफोन अगर कोई परचेस कर रहा है पहली बार, आज के जमाने में इतने लेट जाकर अगर स्मार्टफोन परचेस कर रहा है, तो डेफिनेटली आपको जो ओवरऑल सोसाइटल चेंजेस हैं उसमें अंतर आपको देखने को मिलेगा। ये चीज आपको लिंक करना है। अब ये सारी चीजों से वजह से क्या हुआ है कि यहां पर जो चाइनीज आइटम्स हैं, जो चाइनीज गुड्स हैं, उसको लोगों ने पूरी तरह से नकार दिया है। जी हां, यहां पर चाइनीज गुड्स को इस बार तो पूरी तरह से नकारा गया है और स्पेशल एम्फेसिस जो कस्टमर्स का था वो यही था, बार बार वो उनके द्वारा यही पूछा जा रहा था कि इनमें से इंडियन गुड्स कौन सा है, मेड इन इंडिया गुड्स कौन सा है। और इसकी वजह से आप देखो चाइना को करीब पचास हजार करोड़ का लॉस हुआ है। इनफैक्ट इसके पहले ही, दिवाली के जस्ट पहले ही यहां पर ये जो बॉडी है सी ए आई टी, उनके द्वारा ये बता दिया गया था कि इस वर्ष चाइनीज एक्सपोर्टर्स को करीब पचास हजार करोड़ का लॉस होगा। और पिछले साल भी, इस साल भी इस बॉडी ने यहां पर बॉयकॉट का कॉल दिया था कि चाइनीज गुड्स को आप बॉयकॉट करिए। और रिसेंटली जो चेंजेस देखे गए मेजर सिटीज में, उसमें यही पाया गया कि लोग चाइनीज प्रोडक्ट्स में उतना ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं थे, वो इंडियन गुड्स को ही खरीदना चाहते थे। इनफैक्ट आप देख सकते हो करीब 20 डिस्ट्रीब्यूशन सिटीज में यहां पर सर्वे किया गया था सी ए आई टी के द्वारा, और उन्होंने यही पाया है कि दिवाली गुड्स के लिए, फायर क्रैकर्स के लिए किसी भी चाइनीज एक्सपोर्टर्स को यहां पर ऑर्डर इस बार नहीं दिया गया है। ये 20 सिटीज कौन से आप देख सकते हो, न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, ये चाहो तो आप देख लो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट से आई होप कि अब आप समझ गए होंगे कि इस बार हुआ क्या है, किस तरह का बदलाव हो रहा है। जाहिर सी बात है इसका एक जो, जो इंपैक्ट है वो इस वजह से भी हुआ है क्योंकि पिछले साल जिस तरह की घटना बॉर्डर पर हुई थी गलवान के बाद, और उसके बाद लगातार अभी भी आप देखोगे तो चाइना एग्रेशन दिखा रहा है बॉर्डर के ऊपर, जो कि भारतीयों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है कि आप बेमतलब में यहां पर डेवलपमेंट में जाने के बजाय आप टेंशन्स क्रिएट करना चाहते हो, बॉर्डर पर डिस्टर्बेंस क्रिएट करना चाहते हो, जिसकी वजह से लोगों में आक्रोश है, गुस्सा है और वो इस चीज को नहीं देखना चाहते। और इसका एक कारण आपको देखने को मिल रहा होगा ये दिवाली के Festive sale के अंदर। तो आई होप कि इससे रिलेटेड जो भी कुछ खबर था मैंने आपको बता दिया। जाने से पहले देखिए पिछले साल क्या हुआ था, सरकार ने जो चाइनीज इंपोर्ट आ रहा था, मतलब चाइना से जो भी हम मंगा रहे थे, उसको काउंटर करने के लिए भारत ने यहां पर एक रूल को इंप्लीमेंट किया था जिसका नाम है C A R O T A R, CAROTAR rules. क्या बता सकते हो कि ये रूल किस चीज से रिलेटेड है? चार ऑप्शन है यहां पर, इसका राइट आंसर आपको बताना है कि आपको पता ही होगा, और मेरे मैं इसको इंस्टाग्राम पर डालता रहता हूं, वहां पर आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप वहां पर नहीं है कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। और बाकी भी मैं कई सारे एमसीक्यूज स्टोरीज में आपको मिल जाएंगे, वहां पर आप प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं और इस समय Diwali sale हमारी जारी है तो आप इसका ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.